चालू सप्ताह के दौरान कलौंजी की कीमतों में उछाल देखने को मिला है। फिलहाल कलौंजी की कीमतों में पाँच से छह रुपये प्रति किलो की तेजी दर्ज की गई है और अभी भी धारणा बाजार में तेजी की बनी हुई है। दरअसल चालू सीजन के दौरान देश में कलौंजी का उत्पादन पिछले साल की तुलना में कमजोर होने के अनुमान लगाए जा रहे हैं। वहीं नए मालों की आवक मार्च महीने के अंत तक शुरू होने की संभावना है। आपको बता दें कि कलौंजी का मुख्यतः उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है और इसके अलावा राजस्थान और गुजरात में भी इसका उत्पादन किया जाता है। कुल उत्पादन 70 से 75 फीसद का योगदान मध्य प्रदेश का रहता है। वहीं चालू सीजन के लिए उत्पादक केंद्रों पर कलौंजी की बिजाई 25 से 30 फीसद कम होने के कारण उत्पादन भी पिछले साल की तुलना में कम रहने की संभावना है। वहीं जानकारों का कहना है कि किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य न मिलने के कारण पिछले दो सालों से देश में कलौंजी का उत्पादन घटा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार साल 2022 में देश में कलौंजी का उत्पादन छः से साढ़े छः लाख बोरी का रहा था, जबकि 2023 में घटकर साढ़े चार लाख बोरी पर आ गया और अब 2024 में उत्पादन घटकर तीन से साढ़े तीन लाख बोरी होने की संभावना है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि कलौंजी की कीमतों में अधिक मंदी की संभावना नहीं है। नए मालों की आवक बढ़ने पर अप्रैल महीने में भाव में कुछ घटबढ़ हो सकती है, लेकिन भविष्य अच्छा रहेगा। दरअसल वर्तमान में दिल्ली बाजार में कलौंजी का भाव बढ़कर दो सौ रुपये के पार हो चुका है। फिलहाल भाव 205 से 210 रुपये पर कारोबार करता दिखाई दिया है, जबकि मध्य प्रदेश की मंडियों में 170 से 190 रुपये पर बोला गया है। वहीं अनुमान लगाया जा रहा है कि नई फसल आने से पहले मंडियों में कलौंजी का भाव दो सौ रुपये के स्तर को पार कर जाएगा। आपको बता दें कि पिछले वर्ष इसी अवधि में मंडियों में कलौंजी का भाव 145 से 150 रुपये प्रति किलो था, जबकि दिल्ली में भाव 170 से 175 रुपये था। ऐसे में अब बाजारों में तेजी का रुझान बनता दिखाई दे रहा है और बाजार जानकारों का कहना है कि इस बार कलौंजी में तेजी बनी रहेगी और भाव 200 के ऊपर स्थिर रह सकते हैं। Bureau report, market times TV.